हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से India's number one learning platform iQuanta पर। मेरा नाम है तरुण तिवारी और बच्चों सभी के लिए बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन, जो डीयू में एडमिशन लेना चाहते हैं, डीयू का सपना है अच्छे कॉलेजेस मिले, परसेंटाइल के बेसिस पे होगा सर कि नॉर्मलाइज स्कोर के बेसिस पे होगा, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी ने साफ साफ क्लियर कर दिया है। कल नोटिस आ गई है बच्चों, सिक्सटीन ऑफ सितंबर, कल ही आपका रिजल्ट आया, मतलब सुबह ही आया एकदम मॉर्निंग में, और उसने जैसा कि बोला था कि आफ्टर the result हम सारे प्रोसेस को क्लियर करेंगे। फेज वन तो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका था बारह सितंबर को, और अब फेज टू की बारी है जिसमें आप कॉलेज के प्रेफरेंसेस वगैरह सारी चीज करेंगे। फिर उसके बाद फेज थ्री दस अक्टूबर के बाद स्टार्ट हो जाएगा। तो उसने जो कल प्रेस रिलीज जारी किया है उसमें क्या बताया है, उसने साफ साफ कहा है कि जैसे आप लोग का सबसे बड़ा क्वेश्चन था सर नॉर्मलाइज स्कोर पे एडमिशन होगा, काउंसलिंग होगी या परसेंटाइल जो आया है उसके बेसिस पे होगा, तो उसने सारी चीज क्लियर कर दिया है। जो आपके एडमिशन होंगे बच्चों वो किस बेसिस पे होगा, नॉर्मलाइज स्कोर के बेसिस पे होगा। उसने साफ साफ बोल दिया है कि admissions to the undergraduate programs for the academic session 2022-2023 shall consider the subject based normalized score, मतलब जिसको आप एनटीए स्कोर अपना बोल रहे हो उसी के आधार पे आपका होने वाला है आपका एडमिशन। तो ये बहुत अच्छी बात है। उसके साथ साथ उसने एग्जांपल वगैरह भी दे के दिखाया तो किस तरीके से नॉर्मलाइज स्कोर कंसीडर किया जाएगा। जैसे कैंडिडेट ए है या कैंडिडेट बी है, या समझ लीजिए आपका एक रमेश है एक महेश है, दो भाई हैं, तो एक ने मान लीजिए आपका क्या लिया है, पीसीएम लिया है या साइंस स्ट्रीम से है, एक है ह्यूमैनिटीज से है, तो उसके अलग अलग मार्क्स होंगे। उसने क्या दे दिया, एक लैंग्वेज में दे दिया, हिंदी दे दिया, फिर फिजिक्स केमिस्ट्री बायो दे दिया, फिर उसने कैंडिडेट बी ने भी जिस जो ह्यूमैनिटीज दिया था उसने भी लैंग्वेज दिया था और अपने डोमेन के सब्जेक्ट्स दिए थे, साथ में दोनों ने क्या दिया, जर्नल टेस्ट दिया, ठीक है ना। तो ये सारे मार्क्स हर एक चीज का कंसीडर करके आपका नॉर्मलाइज स्कोर बनेगा यहाँ पे, और उसको कॉल की जाएगी वो जब आपकी merit list first call second call third call आपका जो बनेगा। तो नॉर्मलाइज स्कोर पे होने वाला है बच्चों ये आपका एडमिशन प्रोसेस, ठीक है। तो उसमें जैसे आपके जिस भी कोर्सेज में एडमिशन लेना है उसने बताया है, एक वीडियो हम और भी बता देंगे how to calculate normalise score, इसका भी एक अच्छे से कर लिया जाएगा। फिलहाल जो हमारे पास प्रेस रिलीज आई है उसके बारे में हम जानकारी ले लेते हैं। तो जो आपके नंबर आप कोर्सेस हैं, जो कोर्स आप करना चाह रहे हो, B A honours, B com, B A honours economics वगैरह में, तो इसमें साफ साफ आपसे बोला गया है ना any one language from list list A, जो आप देखेंगे डीयू के वेबसाइट पे आप जाएंगे, मैं बता देता हूं, ये रही आपकी, जब आप डीयू के वेबसाइट पे जाएंगे तो इसने अपना अलग सारी चीजें eligibility required from the for the under graduate admissions के लिए, तो यहाँ पे आप जाएंगे, यहाँ पे सारी चीजें आप देखेंगे तो इसने साफ साफ लिखा है कि इसका जैसे आप देखते हैं सेक्शन वन ए है वहां पे, तो यहाँ पे इसने लैंग्वेज जो अपना बनाया है, जितने लैंग्वेज वाले सेक्शन थे तो इतने आपके लैंग्वेज सेक्शंस हैं। फिर जो यहाँ पे ये बात कर रहा है बी वन बी टू, कहाँ गया आपका बी वन बी टू, तो ये जो है मैं दिखाता हूं, हाँ, ये जो इसमें सारी बातें, any one language from the list A, तो हम लैंग्वेज का एक ले लिए। उसके बाद आपको जैसे बीकॉम में एडमिशन लेना है तो any two subjects out of which at least should be from list B one, ठीक है ना। फिर कहीं कहीं आपसे बोलेगा which at least one subject should be from B one B two, तो ये इसकी लिस्टिंग थी, ठीक है ना। बी वन बी टू की ये लिस्टिंग है आपकी। ये बी वन हो गया, subject of list B one, subject of list B two, ठीक है। तो इसमें सारे वही डोमेन के सब्जेक्ट्स ही हैं आपके। लिस्ट बी वन में इसने मेन मेन सब्जेक्ट्स को रखा है, लिस्ट बी में अदर सब्जेक्ट्स हैं। तो यही कह रहा कॉम्बिनेशन, जो सब्जेक्ट्स का कॉम्बिनेशन होगा वो प्लस लैंग्वेज, उसी के आधार पे आपका क्या बनेगा, मेरिट बनेगा बच्चों, ठीक है ना। उसी के आधार पे आपका क्या बनेगा, मेरिट बनेगा, जो यहाँ पे ये सारी चीजें आपकी दी गई है, ठीक है ना। तो हर, हर एक प्रोग्राम का उसने यहाँ पे बना दिया है, सारे BA programme, BSc physics, BSc honours, bio, medical sciences, BA honours in Spanish, जिसमें जिसमें आपको करना है, क्या क्या आपको लेना होगा, क्या आपको नहीं, फिर फाइनली आपका क्या बनेगा, इस तरीके से इसने सारी बातें बता दिया है। और उससे बड़ी चीज जो आपके लिए जानने की जरूरत है, क्या इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको दी जा रही है, जो फेज वन था सीएसएएस पोर्टल, जो फेज वन था सीट एलोकेशन सिस्टम, जो इस बार इसका तो अलग पोर्टल है, देखो आपको लॉन्च हुआ बारह तारीख को, उसके बाद से आप सारी चीजों को वहां पे अपने इंफॉर्मेशन भर रहे हैं। तो फेज वन में आपको सारी चीजें रखना था, एप्लीकेशन नंबर, सारी चीज, सारी डिटेल्स, फिर एकेडमिक डिटेल्स, सारी चीज आपने फिलअप कर लिया। अब फेज टू की बारी रहेगी, जो कि कब से स्टार्ट होने वाला है, ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ सितंबर से। ध्यान में रखिएगा, twenty six of September, Monday September छब्बीस टू बी मंडे अक्टूबर दस तक चलेगा, ठीक है ना। Both phase one and phase two of CSAS portal जो है आपका remain open till tenth of October twenty twenty two, यानी दस सितंबर तक खुला रहेगा आपका फेज वन और फेज टू दोनों। यानी आपके पास पूरा समय है, पूरा पर्याप्त समय है, आप हर चीज को अच्छे ढंग से, इसमें हड़बड़ाने की बिल्कुल भी दिक्कत मत कीजिएगा, हड़बड़ाने की कोशिश मत कीजिएगा, हड़बड़ाए तो फिर गए, क्योंकि यहां पे जो आप इंफॉर्मेशन भरेंगे फिर से उसके बाद शायद देखो लीनियंट भी आपके साथ करेक्शन विंडोज भी उसने ओपन किया ताकि जो गलतियां हुई हो एट that time तो उसको दूर दूर किया जा सके। लेकिन बार बार थोड़ी ना कहेगा, हर हजारों बच्चों की आएंगी गलतियां, तो बार बार ओपन करेगा तो वही उसको करते हो। ऐसे सारी चीजें देखो कितनी लेट चल रही हैं। सुनने में आ रहा नवंबर से आपकी क्लासेस होंगी, ऑब्वियस सी बात है कि सितंबर तो यही में चला गया, अक्टूबर में आपकी काउंसलिंग शुरू होगी, एडमिशन होगा, तो नवंबर से क्लास स्टार्ट होगी, इतने में तो आपका वन थर्ड कोर्स खत्म हो जाता था, ठीक है। तो इसे सारी चीजें लेट हैं, तो बार बार यही करेंगे तो फिर तो चला गया <laughs> एक साल इसी में। तो दस अक्टूबर तक आपका विंडो, आपका कौन सा phase one phase two open रहेगा। अभी देखिए सोलह कल रिलीज हुआ है, कल से लेके छब्बीस तारीख तक आपके पास पूरा पर्याप्त समय है कॉलेजेस को अच्छे तरीके से रिसर्च कर लेने का, क्योंकि उसी के आधार पे आप प्रेफरेंस डालोगे। पहला एसआरसीसी किया, हिंदू किया, इसी आधार पे मेरिट आएगी। और उसमें कहीं कहीं जो आपका ड्रीम है जिस कॉलेज में जाना, उसमें अगर नहीं एलिजिबल हुए, दूसरे में हो गए और उसने अपनी कट ऑफ या अपना कॉल बंद कर दिया, तो फिर आपके लिए दिक्कत हो जाए। तो आप सारी चीजों को देख लो, समझ लो। कुछ कॉलेज लगेंगे, कोई बताएगा हाँ ये भी बढ़िया, ये भी बढ़िया, तो आप जाओ विजिट करो, फिजिकली विजिट करो। नहीं जा सकते तो वेबसाइट पे हर एक कॉलेज की अपनी वेबसाइट है, उस पर विजिट करो। एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज, सारी चीज़ें अच्छे से हो रही हैं ना, पढ़ाई के साथ साथ ओवरऑल डेवलपमेंट का क्या कैसे है, सारी एक्टिविटीज होती कि नहीं, क्योंकि वहां जाने का तो यही मेन पर्पज होता है ना कि हम पूरी तरीके से अच्छा बन के निकलें, तो कौन सबसे अच्छा बना रहा है, तो ये सब चीज़ें जानो, ठीक है ना। तो अभी पूरा दस दिन सारी चीज़ें रिसर्च करो। फेज वन का भी अभी समय चल रहा है, फेज टू फिर इसके बाद स्टार्ट ही होगा, तो सब इत्मीनान से सारी चीजें करो। How to fill, ये सब भी वीडियोस बैक टू बैक आएंगे। तो ट्रस्ट आपका हमारे साथ अगर जुड़ा है तो हम पे भरोसा कीजिए, बाकी अपने हिसाब से अब तो बच्चे भी आप भी नहीं रहे, आपको सारी चीज, लेकिन गाइडेंस सबसे ज्यादा जरूरी है। क्या सही है क्या गलत है वो एक अच्छा मेंटर ही बता देगा, क्योंकि हर चीज जान रहे समझ रहे हैं। अभी शायद आप इनोसेंसी लेवल है उतना नहीं समझो, कोई बता देगा, दोस्त बता देगा, कितने लोग दोस्त के भरोसे फॉर्म भर देते हैं, कोई टीचर बता दिया उसके भरोसे भर देते हैं, बगल वाली आंटी ने इन्फॉर्मेशन दे दिया है, कोई अंकल बोल दिया बेटा ऐसे नहीं था ऐसे मैं बहुत देखा हूँ, ऐसे नहीं था ऐसे, तो बहुत बहकावे इधर करने वाले मिलेंगे और छोटी सी बातों में आना आपके जीवन के लिए दिक्कत हो सकती है। तो हर चीज सोच समझ के आपको फैसला करना होगा और सारी चीजों को ध्यान से रखना होगा। साफ साफ इसने बोल भी दिया है, सोचिए आपके डीयू ने और सब मिलके बोले होंगे, सब मिलके डिसीजन लिया होगा, सभी ने, सारे अथॉरिटीज मिलके डिसीजन लिए होंगे। The candidate must select as many program wishes to, and it is the best interest of the candidate to choose maximum programs, maximum college combinations. ज्यादा से ज्यादा आप प्रोग्राम चुनिए, ज्यादा से ज्यादा आप कॉलेज के कॉम्बिनेशंस को चुनिए। सत्तर से ज्यादा कॉलेजेस हैं, तीन हजार से ज्यादा कोर्सेस हैं, तो पूरा लेके आप हर चीज का ब्यौरा बैठिए और चुनिए। कहीं न कहीं तो एडमिशन होगा, कहीं न कहीं से कॉल आएगी अगर आपके कम मार्क्स भी, एवरेज स्कोर भी है, ठीक। ऐसा भी नहीं है, देखिए यहां पे क्या कह रहा है, अगर यहां पे पॉल साइंस के लिए बुला गया रमेश से महेश में से दोनों को, तो दोनों तो एलिजिबल हैं। उस तो साफ साफ ऐसा तो है नहीं कि आप साइंस स्ट्रीम से थे पॉल साइंस नहीं ले सकते, आप भी एलिजिबल हैं, क्योंकि वो तो साफ साफ कह रहा है ना B one B two, B one B two में तो सारे आपके सब्जेक्ट्स थे ना, देखे होंगे आप पूरे सत्ताईस सब्जेक्ट्स हैं, तो उसमें से कोई आपको एक लेना है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ यही सब्जेक्ट। देखिए बीए पॉलिटिकल साइंस में ऐसा कहां कह रहा है, any one language from list one A और any two subject from list B one, any one subject from either list B one या बी टू। तो ये तो कह नहीं रहा है कि पॉलिटिकल साइंस से आएगा, हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉल साइंस वाला ही होना चाहिए, ऐसा कहा नहीं। तो कोई भी जा सकता है, तो कोई भी जा सकता है, तो कई सारे कोर्सेस आप भरिए। ऐसा नहीं कि आप साइंस स्ट्रीम के साइंस वाला ही देख लो, ह्यूमैनिटीज में नहीं जा सकते। तो सबके लिए पूरा इसीलिए रिक्वेस्ट भी यहाँ पे की जा रही है कि ज्यादा से ज्यादा आप कोर्सेस को चुनिए, ज्यादा से ज्यादा आप कॉलेज कॉम्बिनेशंस को चुनिए। ठीक, तो ये सारी बातें यहाँ पे क्लियर हो गई कि सारी चीजें बच्चों किस पे होने वाली है, नॉर्मलाइज स्कोर पे होने वाली है, और किस तरीके से होगा, कैसे होगा, ये सब भी बातें आपसे डिस्कस करूंगा, कैसे how to calculate वगैरह। अब इसमें बस जैसे सर कैसे जोड़े, कैसे घटाएं, कैसे क्या करें, और इसको बताइए, समझ सकते हैं हर चीज। अभी आप उस लेवल पे नहीं हो तो उसका भी अच्छे से एक वीडियो ला देंगे। बने रहिए बस हमारे साथ। इन्फॉर्मेशन जैसे जैसे मिल रही क्या है, कैसे कैसे बताया जाएगा। आगे बी एच यू हो गया, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी हो गया, इनका क्या चलने वाला है। लेकिन हाँ, ये तो सारी चीज़ फिक्स समझिए कि सबका आपका नॉर्मलाइज स्कोर पे होगा। प्रोसेस काउंसलिंग का भी स्टार्ट होगी, कैसे होगी, ये सब सारी बातें आपको बताई जाएंगी। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप समय पर मिलते समय इन्फॉर्मेशन आते ही आपको समय से चीजें मिल जाएं बच्चों। ठीक है, तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आगे के लिए भी अगर आप सोच चुके हो कि अब ये वाला तो हम पूरी तरीके से स्विच कर रहे हैं, स्किप कर रहे हैं, आगे का सोचेंगे तो उनके लिए भी प्रोग्राम स्टार्ट हो चुके हैं। 2023 के बैचेस स्टार्ट हो गए हैं। सारी चीज़ कल अगर आप लाइव रहे होंगे, देखे होंगे, पूरा प्रोग्राम आपको दिखाया गया किस तरीके से हमारा पूरा 2023 का पूरा प्लान है, तो उसको ज्वाइन कीजिए, अभी से स्टार्ट कीजिए, क्योंकि समय बीतते समय नहीं लगेगा। सबसे बड़ा मंत्र जीवन का याद रखिए। अगर आप सोचते हो बहुत समय है सर, अभी तो देख लेते हैं इधर उधर सारी चीज़ें, अगर आप पूरी तरह का मन बना चुके हैं आगे के लिए, क्योंकि कई सारे बच्चों को क्वेरीज आ रहे हैं भाई हमें सर तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, तो क्या करना होगा, तो उसके लिए आप फाइनली जुड़ जाइए, क्योंकि यार लेडीज क्लासेस लास्ट वन मंथ दो मंथ से स्टार्ट हो चुकी है। ठीक है, तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं बच्चों नई इन्फॉर्मेशन, नए अपडेट, नए एनालिसिस के साथ। Bye bye, take care to all of you, good luck.